नमस्कार, मैं हूं doctor Varun Prabha और स्वागत करती हूं आप सभी लोगों का अपने इस चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं fungal culture test के बारे में। दरअसल अगर हम सस्पेक्ट करते हैं कि किसी व्यक्ति में फंगल इन्फेक्शन है अगर, तो fungal culture test की मदद से हम ये जांच सकते हैं, हम डायग्नोस कर सकते हैं कि उस व्यक्ति को फंगल इन्फेक्शन है या नहीं। जो फंगल इन्फेक्शन होता है वो काफ़ी कॉमन होता है। तो आज के इस वीडियो में हम यही डिस्कस करेंगे कि fungal culture test क्या होता है, किन कंडीशंस में इस टेस्ट को करवाया जाता है, कितने तरीके के फंगल इन्फेक्शंस होते हैं, इनसे जुड़े क्या लक्षण होते हैं और इसके रिजल्ट को कैसे समझा जाता है। लेकिन आगे बढ़ने के पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जल्दी कर लें ताकि आपका कोई भी अपडेट मिस ना हो। तो आगे बढ़ते हैं। जैसा कि मैंने बताया कि fungal culture test के द्वारा हम फंगल इन्फेक्शन है या नहीं ये डायग्नोस कर सकते हैं। तो जो फंगल इन्फेक्शन होता है बेसिकली ये दो तरीके का होता है, एक सुपरफिशियल होता है, एक सिस्टमिक होता है। सुपरफिशियल में हमारे जो बॉडी का आउटर पार्ट है वहाँ पे इन्फेक्शन होता है, वहीं पे जो सिस्टमिक होता है उसमें जो हमारे बॉडी के अंदर के सिस्टम्स हैं, हमारे बॉडी के अंदर के जो ऑर्गन्स हैं उनको अफेक्ट करता है। तो जो ये दोनों सुपरफिशियल और सिस्टमिक इन्फेक्शंस हैं, फंगल इन्फेक्शंस हैं, ये दोनों के दोनों ही जो फंगल इन्फेक्शन हैं ये fungal culture test के द्वारा इनके बारे में हम जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, इनकी जांच इसके द्वारा की जा सकती है। तो अब जानते हैं कि आखिर ये टेस्ट क्यों किया जाता है, इससे क्या बेनिफिट होता है। तो अगर हम fungal culture test करते हैं तो उससे हम सबसे पहले तो जो सबसे मेन पॉइंट है कि हम यही जान सकते हैं कि आखिर उस व्यक्ति को जो सस्पेक्टेड पर्सन है उसको फंगल इन्फेक्शन है भी या नहीं है। दूसरा, इससे ये जानकारी प्राप्त होती है कि अगर फंगल इन्फेक्शन है तो जो स्पेसिफिक फंजाई है वो कौन सा है, ताकि इससे जो ट्रीटमेंट है उसको गाइड करने में आ, मदद मिले। उसके अलावा अगर किसी का फंगल इन्फेक्शन का ट्रीटमेंट चल रहा है तो क्या वो इफ़ेक्टिव है या नहीं, इसके बारे में भी जानकारी प्राप्त होती है। तो अब समझते हैं कि कब और किन कंडीशंस में ये जांच करवाई जाती है, हमारे डॉक्टर कब इसको टेस्ट को करवाने की सलाह हमें देते हैं। तो अगर किसी व्यक्ति में फंगल इन्फेक्शन से रिलेटेड कोई सिम्टम्स या लक्षण नज़र आते हैं और हमारे डॉक्टर सस्पेक्ट करते हैं कि वो फंगल इन्फेक्शन हो सकता है, तो ये टेस्ट करवाने की सलाह दी जाती है। दरअसल जो फंगल इन्फेक्शन होता है उसके जो लक्षण होते हैं वो डिपेंड करता है किस लोकेशन में, शरीर के किस जगह पे वो इन्फेक्शन है और किस टाइप के फंजाई से वो इन्फेक्शन है। तो अब थोड़ा सा इनके लक्षणों के बारे में भी हम जान लेते हैं। जैसे कि आ, मैंने बताया कि दो तरीके के फंगल इन्फेक्शन होते हैं, सुपरफिशियल एंड सिस्टमिक। तो सबसे पहले जानते हैं कि सुपरफिशियल इन्फेक्शन में किस तरीके के लक्षण देखे जा सकते हैं। तो अगर ये स्किन को अफेक्ट करता है तो वहाँ पे रेड रैशेज हो सकते हैं, वहाँ पे जो स्किन है वहाँ पे उस पर खुजली बनी रह सकती है, इचिंग हो सकती है वहाँ पे। वहीं पे अगर ये वजाइना को अफेक्ट करता है अगर, तो वहाँ पे भी इचिंग बनी रह सकती है, साथ ही साथ वाइट डिस्चार्ज हो सकता है। अगर ये फंगल इन्फेक्शन ओरल थ्रश है, यानी कि मुंह का इन्फेक्शन है, ओरल कैविटी का इन्फेक्शन है, उस कंडीशन में वाइट पैचेज हो सकते हैं मुँह के अंदर।
साथ ही साथ अगर ये नाखून को अफेक्ट कर रहा है अगर, तो उसमें हार्ड नेल्स हो सकते हैं, ब्रिटल हो सकते हैं, नाखून बार बार टूटने लगता है, काफ़ी हार्ड सा उसका जो अपीयरेंस होता है काफ़ी चेंज हो जाता है। तो ये थे जो सुपरफिशियल इन्फेक्शन है उसके बेसिक लक्षण। अब जानते हैं कि सिस्टमिक इन्फेक्शन में क्या-क्या बेसिक लक्षण हम देख सकते हैं। तो उस कंडीशन में फीवर हो सकता है, साथ ही साथ मसल पेन हो सकता है, जॉइंट पेन हो सकता है, कपकपी हो सकती है, नोजिया हो सकता है। तो ये जो सारे लक्षण थे जो सामान्य लक्षण होते हैं किसी भी फंगल इन्फेक्शन के, सुपरफिशियल और सिस्टमिक, उसके बारे में हमने डिस्कस किया। तो अब समझते हैं कि इसका टेस्ट कैसे किया जाता है, इसका सैंपल कलेक्शन कैसे किया जाता है। तो जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि जो फंगल इन्फेक्शन है वो, वो, वो बॉडी के किस पार्ट को अफेक्ट कर रहा है उसके हिसाब से ही उसके सिम्टम्स होते हैं। तो उसी प्रकार से बॉडी के जिस पार्ट को इफेक्ट कर रहा है उसी तरीके से इसका सैंपल कलेक्शन भी अलग-अलग तरीके से किया जाता है। तो जो कॉमन है, जो कॉमन सैंपल कलेक्शन के तरीके हैं और जो कॉमन अफेक्टेड एरियाज़ हैं उनके बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो मान लीजिए अगर स्किन या नेल को ये फंगल इन्फेक्शन अफेक्ट कर रहा है तो उसमें हम कैसे इसका सैंपल कलेक्ट करते हैं। तो उसके लिए जो एक स्पेशल टूल होता है उसके द्वारा थोड़ी सी जो टिश्यू होता है उसको लिया जाता है, स्क्रेपिंग के थ्रू स्किन या नेल से वो सैंपल लिया जाता है, कलेक्ट किया जाता है। उसके बाद आता है स्वैब टेस्ट। तो इसमें हम स्पेशल एक स्वैब का इस्तेमाल करते हैं जिसके द्वारा अगर मुंह में इन्फेक्शन है, वजाइनल इन्फेक्शन है, या फिर अगर हमारे स्किन पे, हमारे शरीर पे कोई खुला घाव है, वहाँ पे हम फंगल इन्फेक्शन सस्पेक्ट कर रहे हैं, तो इन कंडीशन में हम स्वैब सैंपल लेते हैं। तो उसमें जो स्पेशल तरीके का एक स्वैब होता है उसके द्वारा जो टिश्यू होता है या फ्लूइड होता है इन सारे एरिया से वो कलेक्ट किया जाता है। साथ ही साथ अगर सिस्टमिक की बात करें तो ब्लड टेस्ट करना होता है जहाँ पे ब्लड का इन्फेक्शन हम सस्पेक्ट कर रहे हैं, जिसके लिए हमें एक ब्लड सैंपल की ज़रूरत होती है। तो उसके लिए हम अपने एल्बो की वेन से ब्लड का सैंपल ले सकते हैं। उसके अलावा स्पूटम कल्चर भी किया जाता है। उसके लिए अगर पेशेंट का जो लंग है वो अफेक्टेड है फंगल इन्फेक्शन से, इसके अलावा स्पूटम कल्चर भी किया जाता है। अगर जो पेशेंट है उसका लंग अफेक्टेड है फंगल इन्फेक्शन से, तो इस कंडीशन में हम पेशेंट को ज़ोर से खांसने के लिए, कफिंग के लिए कहते हैं, तो जो थिक स्पूटम आता है उसका सैंपल कलेक्ट किया जाता है। तो ये जो सारे सैंपल्स इकट्ठे किए हमने, ये इकट्ठा करने के बाद इसको फिर लैब में भेजा जाता है एनालिसिस के लिए। अच्छा, ये जो fungal culture test है ये थोड़ा सा टाइम टेकिंग प्रोसीजर होता है, तो इसके रिज़ल्ट के आने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो अब समझते हैं इसका जो रिज़ल्ट आता है उसको कैसे समझा जाता है, उसका इंटरप्रिटेशन कैसे किया जाता है। तो जो रिज़ल्ट आता है अगर उसमें किसी फंजाई का प्रेजेंस दिखता है, मतलब कि फंगल इन्फेक्शन कंफर्म्ड है, उसके बाद ये पॉजिटिव या नेगेटिव की तरह से समझते हैं कि अगर फंजाई प्रेजेंट है that means कि फंगल इन्फेक्शन है, और अगर फंजाई प्रेजेंट नहीं है तो फंगल इन्फेक्शन नहीं है।
अब इसके बाद क्या करते हैं, ये रिजल्ट आने के बाद कई बार और एडिशनल टेस्ट करने होते हैं जिसके थ्रू ये जाना जाता है कि कौन सा स्पेसिफिक फंजाई प्रेजेंट है। साथ ही साथ ये कंफर्म होने पे कि फंगल इन्फेक्शन है, further susceptibility and sensitivity test किया जाता है, जिसकी मदद से जो बेस्ट कॉम्बिनेशन ऑफ ड्रग है वो डिसाइड किया जाता है। तो आज की इस वीडियो में हमने डिस्कस किया कि fungal culture test क्या होता है, इसको, इससे जुड़ी हुई जो बाकी जानकारियाँ हैं उसके बारे में भी हमने शॉर्ट में डिस्कस किया। तो उम्मीद करती हूँ कि जो आपकी अंडरस्टैंडिंग है इसके टुवर्ड्स वो और ज़्यादा बढ़ी होगी। उसके अलावा भी अगर आपके मन में इससे जुड़े कोई और सवाल है या फिर आप किसी और तरीके का सुझाव देना चाहते हैं तो हमारे कमेंट बॉक्स में जाके हमें ज़रूर बताएं। धन्यवाद।